जोहार झारखंड, मैं निधि ifish academy में आप सभी का स्वागत करती हूँ। अभी का जो सेशन है सात बजे का, इसमें हम लोग JSSC CGL twenty twenty two को टारगेट करते हुए झारखंड को Mcq के थ्रू कवर करने की कोशिश करते हैं। आज का जो टॉपिक है वह है झारखंड के प्रमुख मंदिर। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है, बैद्यनाथ धाम मंदिर किस जिला में स्थित है? बैद्यनाथ धाम का मंदिर किस जिला में है? तो यह है देवघर में, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। जो बारह ज्योतिर्लिंग है उनमें से एक ज्योतिर्लिंग माना जाता है बैद्यनाथ धाम का मंदिर। और इस मंदिर की स्थापना कैसे हुई थी, तो ये जुड़ा हुआ है लंकापति रावण से। वो एक शिवलिंग को लेकर लंका जा रहे थे, तो इस क्रम में उस शिवलिंग को उन्हें कहीं पे भी रखना नहीं था, क्योंकि जहाँ रखते वहाँ पे स्थापित हो जाता। इमरजेंसी में उसे उन्हें यहाँ पर देवघर के पास उन्हें इमरजेंसी पड़ा, तो वो क्या किए, एक मनुष्य को शिवलिंग को हाथ में पकड़े रहने के लिए कहे, तो वो क्या किए, वो मनुष्य ने उस शिवलिंग को वहाँ पे रख दिया, जिससे वहाँ पे शिवलिंग की स्थापना हो गई, ठीक है। और मंदिर का निर्माण किसी और ने करवाया था, ये कहानी है कि शिवलिंग वहाँ पे कैसे स्थापित हुई थी उसका, ठीक है। तो ये बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर टू, बैद्यनाथ धाम मंदिर का निर्माण गिद्धौर राजवंश के किस राजा ने करवाया था? कौन से राजा है गिद्धौर राजवंश के जिन्होंने बैद्यनाथ धाम का मंदिर का निर्माण करवाया था? तो इसमें से दो ऑप्शन तो महेंद्र पाल तो पाल शासक हो गए, प्रताप कर्ण तो नागवंशी शासक हो गए, तो बासुकी और पूरनमल बच रहे हैं। इसमें आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पूरनमल। ये गिद्धौर राजवंश के दसवें राजा थे पूरनमल, उन्होंने इस मंदिर का निर्माण करवाया था, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, एक्चुअली जब वहाँ पे शिवलिंग की स्थापना जब हो गई थी तो बैजूनाथ का एक आदिवासी शिव जी की वहाँ पे आराधना किया, तो उसके नाम पे वहाँ पे बैद्यनाथ धाम पड़ा, ठीक है। बैजू से बैजू धाम या फिर बैद्यनाथ धाम पड़ा, ठीक है। और इस मंदिर का निर्माण किसने करवाया, तो पूरनमल ने। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, किस मंदिर के शिवलिंग को मनोकामना लिंग कहा जाता है? कौन से मंदिर का शिवलिंग है जिसे मनोकामना लिंग कहा जाता है? तो वहीं बैद्यनाथ धाम मंदिर को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, बासुकीनाथ धाम मंदिर किस जिला में है? बासुकीनाथ धाम मंदिर किस जिला में है? जब मैं छोटी थी ना तो समझती थी कि देवघर में है। क्यों ऐसा समझती थी? क्योंकि जो भी देवघर बैद्यनाथ धाम जाते हैं वो बासुकीनाथ भी जाते हैं, तो मुझे लगता था कि दोनों एक ही जगह पे हैं। बट बाद में जब पढ़ाई की तो पता चला ये तो दुमका में है, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो बासुकीनाथ धाम कहाँ पे है? दुमका में है। और ये समुद्र मंथन से जुड़ा हुआ है, ठीक है। समुद्र मंथन जो हुआ था उसी से जुड़ा हुआ ये मंदिर है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, बासुकीनाथ धाम मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो इस मंदिर का निर्माण कराए थे बासुकी ताती ने करवाए थे, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, किस मंदिर में शिव को नागेश ज्योतिर्लिंग के नाम से जाना जाता है? कौन सा मंदिर है जिसे नागेश ज्योतिर्लिंग के नाम से जाना जाता है? तो यह है बासुकीनाथ धाम, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। बासुकीनाथ धाम को नागेश ज्योतिर्लिंग के नाम से जाना जाता है। अब बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक कौन है? बैद्यनाथ धाम है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, माँ छिन्नमस्तिका मंदिर किस जिला में है? छिन्नमस्तिका मंदिर किस जिला में है? तो यह है रामगढ़ में, ठीक है। जो छिन्नमस्तिका मंदिर है वो क्या है? इक्यावन शक्तिपीठ में से एक शक्तिपीठ है। एक शक्तिपीठ क्या होता है? तो माँ सती का जहाँ जहाँ पे अंश गिरा था उसे कहते हैं शक्तिपीठ, ठीक है। तो ये एक शक्तिपीठ है और ये इसमें माँ का उग्र रूप को दर्शाया गया है, ठीक है। माँ का उग्र रूप, यहाँ पे माँ का तीन रूप होता है, उग्र रूप, सौम्य रूप और काम रूप। तो यहाँ पे उग्र रूप को दर्शाया गया है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर एट, माँ छिन्नमस्तिका मंदिर किस स्थान पर है? रामगढ़ में कौन सा स्थान पे है? तो रजरप्पा में है। ये कौन सा स्थान है रजरप्पा? तो यहाँ पे दो नदियों का संगम है, कौन कौन सा? तो दामोदर नदी और भेरा नदी, ठीक है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर नाइन, माँ छिन्नमस्तिका मंदिर किन दो नदियों के संगम पर स्थित है? कौन से दो नदी है जिनके संगम पे माँ छिन्नमस्तिका मंदिर है? तो ये हो गया दामोदर एवं भेरा। भेरा को भैरवी नदी भी कहते हैं, ठीक है। तो ये आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, माँ छिन्नमस्तिका मंदिर की शिल्पकला किस मंदिर से प्रभावित है? कौन सा मंदिर से प्रभावित है माँ छिन्नमस्तिका का मंदिर? तो ये कामाख्या मंदिर हो गया, ऑप्शन नंबर बी। कामाख्या मंदिर कहाँ पे है? तो ये असम में है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन, माँ छिन्नमस्तिका मंदिर का निर्माण किस वंश के समय में किया गया था? कौन से वंश के समय में हुआ था? तो ये था पाल वंश का समय, यानी कि पाल काल था, ठीक है, पाल का समय था। लेकिन मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो रामगढ़ नरेश में ने करवाया था, यानी कि रामगढ़ के राजा ने करवाया था। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, शारदीय दुर्गा उत्सव में माँ छिन्नमस्तिका की महानवमी की पूजा सबसे पहले किस आदिवासी जनजाति द्वारा की जाती है? मतलब कि माँ छिन्नमस्तिका मंदिर में माँ की पूजा दुर्गा उत्सव में महानवमी के दिन कौन सा जनजाति है वो सबसे पहले करते हैं? तो ये हो गया संथाल जनजाति, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन, उग्र तारा मंदिर नगर मंदिर किस जिला में स्थित है? उग्र तारा मंदिर और नगर मंदिर, इसके उग्र तारा मंदिर को ही नगर मंदिर के नाम से जाना जाता है। तो देखिए यहाँ पे नगर मंदिर से यहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट हो सकता है। जो पढ़े नगर उटारी, तो नगर उटारी कहाँ पे है? गढ़वा में है। लेकिन जब नगर मंदिर की बात करते हैं तो हो जाता है लातेहार में, ऑप्शन नंबर ए, यानी कि उग्र तारा मंदिर नगर मंदिर कहाँ पे है? लातेहार में है। यहीं पे बोलता है कि नगर उटारी मंदिर कहाँ पे है, जिसमें वंशी जी वंशीधर मंदिर है, तो वह है गढ़वा में, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो गया option number A Latehar. Next आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, माँ भद्रकाली मंदिर नीम में से किस स्थान पर स्थित है? माँ भद्रकाली का मंदिर कहाँ पे है?
तो बहुत ही फ़ेमस प्लेस है, ठीक है। हिस्ट्री में हम लोग प्राचीन इतिहास जब पढ़े थे तो उसमें पढ़े थे माँ भद्रकाली का मंदिर बहुत इंपॉर्टेंट था। यहाँ पे जैन धर्म, बौद्ध धर्म, हिंदू धर्म तीनों का संगम देखने को मिलता है। कोल्हुआ पहाड़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये है इटखोरी चतरा में, ठीक है। कहाँ पे है? माँ भद्रकाली मंदिर इटखोरी चतरा में है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, माँ भद्रकाली मंदिर का निर्माण किस वंश के समय में हुआ था? कौन सा वंश था जिस समय में माँ भद्रकाली मंदिर का निर्माण हुआ था? तो पाल वंश था, पाल काल था, महेंद्र पाल थे। उनका इटखोरी का अभिलेख भी हम लोग को देखने को मिलता है। जब हम लोग झारखंड का अभिलेख पढ़े हैं तो उसमें देखे हैं इटखोरी का अभिलेख, महेंद्र पाल का इटखोरी अभिलेख कहाँ पे है? चतरा में है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, कौलेश्वरी मंदिर किस जिला में स्थित है? कौलेश्वरी मंदिर कहाँ पे है? कोल्हुआ पहाड़ में है। कोल्हुआ पहाड़ कहाँ पे है? कोल्हुआ पहाड़ किससे संबंधित है? हिस्ट्री से है, जहाँ पे जैन धर्म, बौद्ध धर्म सब संगम देखने को मिलता है। तो ये हो गया चतरा में, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, वासुदेव राय मंदिर किस स्थान पर स्थित है? वासुदेव राय मंदिर कहाँ पे है? तो वासुदेव राय मंदिर है कोरम्बो गुमला में, जिसे हल्दी घाटी का मंदिर के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। इसमें क्या था कि नागवंश ने रक्सेरों से वासुदेव की मूर्ति प्राप्त की थी और उसके बाद उसे कोरम्बो में स्थापित किए थे। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन, हल्दी घाटी मंदिर के नाम से कौन सा मंदिर जाना जाता है? हल्दी घाटी मंदिर के नाम से कौन सा मंदिर जाना जाता है? तो यह है वासुदेव राय मंदिर, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, वासुदेव राय मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? वासुदेव राय मंदिर का निर्माण कौन करवाए थे? तो ये नागवंश शासक ने करवाए थे, नागवंश के प्रतापगढ़ ने करवाए थे, ऑप्शन नंबर डी। कब कराए थे? चौदह सौ तिरसठ में कराए थे, चौदह सौ तिरसठ में करवाए थे, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, जगन्नाथ मंदिर किस जिला में स्थित है? जगन्नाथ मंदिर कौन से जिला में है? तो जगन्नाथ मंदिर हो गया रांची में, ठीक है। रांची में कहाँ पे है? तो धुरवा नाम का एक प्लेस है, हटिया के समीप है, यहाँ पे है जगन्नाथ मंदिर। ये पुरी से मिलता जुलता मंदिर है, इसकी पुरी को ही आधार मान के इस मंदिर का निर्माण करवाया गया था, ठीक है। तो ये कहाँ पे हो गया? हटिया यानी कि सतरंजी, ठीक है। तो नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं ट्वेंटी वन, जगन्नाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? जगन्नाथ मंदिर का निर्माण कौन करवाए थे? आप हिंट हम आपको दे चुके हैं। सतरंजी किसका एरिया था? सतरंजी में राजधानी कौन बनाए थे? एनी साहब बनवाए थे, यानी कि जगन्नाथ मंदिर का निर्माण एनी साहब करवाए थे, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, जगन्नाथ मंदिर का, जगन्नाथपुर मंदिर का निर्माण कब करवाया गया था? जगन्नाथपुर ब्लॉक से कंफ्यूज नहीं होना है। जगन्नाथपुर ब्लॉक कहाँ पे है? वेस्ट सिंहभूम में, पश्चिमी सिंहभूम में। ये जगन्नाथपुर मंदिर की बात हो रही है। तो मंदिर का निर्माण कब हुआ था? सोलह सौ इक्यानवे में हुआ था। कौन करवाए थे? एनी शाह करवाए थे, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, वंशीधर मंदिर किस स्थान पर स्थित है? वंशीधर मंदिर किस स्थान पर है? तो यह है वंशीधर मंदिर, अभी हम जस्ट बताए थे, नगर उटारी गढ़वा में, ठीक है। यहाँ पे कृष्ण जी का जो आठ धातु से बना हुआ मूर्ति है, ठीक है, इसलिए वंशीधारी किए हुए हैं, इसलिए इसे वंशीधर मंदिर कहा जाता है। नगर उटारी गढ़वा, और यहीं पे नगर मंदिर रहता तो लातेहार हो जाता। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, माँ योगिनी मंदिर किस पहाड़ी पर स्थित है? माँ योगिनी मंदिर कौन सा पहाड़ पे है? तो ये बाराकोप्पा पहाड़ पे है। बाराकोप्पा पहाड़ कहाँ पे है? गोड्डा में है। कहाँ है? गोड्डा में, ठीक है, बाराकोप्पा पहाड़। और माँ योगिनी मंदिर और युगल मंदिर में कंफ्यूज नहीं होना। युगल मंदिर यानी कि नौलखा मंदिर जो देवघर में है, और योगिनी मंदिर कहाँ पे हो गया? गोड्डा का बालकोप्पा पहाड़ पे हो गया। ये भी एक इक्यावन शक्तिपीठ में से एक शक्तिपीठ है जिसमें माँ सती का जांग गिरा था और यहाँ पे उन्हीं उन्हीं का प्रतिरूप रखा गया है और उसकी पूजा की जाती है और यहाँ पे लाल वस्त्र चढ़ाया जाता है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, माँ योगिनी मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? माँ योगिनी मंदिर का निर्माण कौन करवाया था? चारुशीला देवी करवाई थी, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, तपोवन मंदिर किस जिला में स्थित है? तपोवन मंदिर किस जिला में है? तो यह है देवघर में, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तपोवन मंदिर कहाँ पे है? देवघर में है। यहाँ पे बहुत सारी गुफाएं हैं जहाँ पे ऋषि मुनि तपस्या किया करते थे और ऐसा माना जाता है कि तपोवन भूमि में ही माँ सती तपस्या की थी, ठीक है। और माँ सती तपस सॉरी माँ सीता, माँ सीता तपस्या की थी, ठीक है। माँ सीता यहाँ पे तपोवन भूमि में शिव जी की आराधना की थी। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, तपोवन मंदिर निम्न में से किस देवता का मंदिर है? तपोवन मंदिर है कौन से देवता का मंदिर है? तो इसमें शिव जी का मंदिर है, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, नौलखा मंदिर किस जिला में अवस्थित है? नौलखा मंदिर किस जिला में है? तो नौलखा मंदिर अभी बताए थे। युगल मंदिर कहाँ पे है? देवघर में है, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, किस मंदिर का निर्माण बालानंद ब्रह्मचारी की एक अनुयायी करवाए थे? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, किस मंदिर का निर्माण बालानंद ब्रह्मचारी की एक अनुयायी करवाए थे? तो यह हो गया नौलखा मंदिर। नौलखा मंदिर यानी कि युगल मंदिर, इसमें राधा और कृष्ण जी का एक साथ में युगल मूर्ति स्थापित है, इसलिए इसे युगल मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। किस मंदिर को मुगल मंदिर के नाम से जाना जाता है? यह मुगल नहीं युगल होगा, युगल, ठीक है, युगल यानी कि जोड़ी, ठीक है। कौन सा मंदिर को युगल मंदिर के नाम से जाना जाता है? नौलखा मंदिर को। यहाँ पे राधा और कृष्ण का युगल मूर्ति स्थापित है। नौलखा मंदिर का निर्माण काल कब से कब तक चला? नौलखा मंदिर का निर्माण कब से कब तक हुआ था?
यह हुआ था 1936 से 1948 तक, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, किस मंदिर की बनावट बेलूर के रामकृष्ण मंदिर जैसी है? कौन सा मंदिर है जिसका बनावट जो है वो बेलूर का रामकृष्ण मंदिर जैसा है? तो यह है नौलखा मंदिर, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, पारसनाथ का मंदिर किस धर्म का प्रमुख स्तर है, स्थल है? पारसनाथ का मंदिर किस धर्म के लिए है? तो पारसनाथ हम लोग पढ़े हैं हिस्ट्री में, किससे संबंधित है? जैन धर्म से संबंधित है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा बी, जैन धर्म, ठीक है। कहाँ पे है? तो नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फोर, पारसनाथ का मंदिर किस जिला में स्थित है? कहाँ पे है? गिरिडीह में। गिरिडीह का पारसनाथ पहाड़ है, वहीं पे पारसनाथ का मंदिर है। जो इनके तेईसवें तीर्थंकर है पार्श्वनाथ, उन्हीं के नाम पे पारसनाथ नाम पड़ा है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, महामाया मंदिर निर्माण किस जिला में है? महामाया मंदिर किस जिला में है? तो महामाया मंदिर कब का है? पूर्व मध्यकालीन का है, ठीक है, पूर्व मध्यकालीन से संबंधित है। तो ये किसका हो गया? ये हो गया गुमला में है, ठीक है। और कौन करवाए थे? गजघंट राय करवाए थे। कब करवाए थे? आठ सौ एक ईस्वी में करवाए थे। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, महामाया मंदिर का निर्माण किस नागवंशी राजा ने करवाया था? अभी जस्ट बता दिए, गजघंट राय कब करवाए थे? आठ सौ एक ईस्वी में, पूर्व मध्यकाल से संबंधित है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, बेनी सागर का शिव मंदिर कहाँ है? बेनी सागर का शिव मंदिर कहाँ पे है? बेनी सागर कहाँ पे है? वेस्ट सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम में है। हम लोग जब प्राचीन काल का अवशेष पढ़े हैं तो उसमें ये चीज़ पढ़े हैं, बेनी सागर का शिव मंदिर, ठीक है, आठवीं शताब्दी से संबंधित है। कौन बनवाए थे? Next question thirty eight, Beni Sagar का मंदिर का निर्माण किस शासक ने करवाया था? कौन करवाए थे? तो एक महान शिव शिव उपासक कराए थे, यानी कि शशांक कराए थे। शशांक की एक हिस्ट्री में देखने को मिलता है कि शशांक क्या किए थे, बौद्ध जैन धर्म से संबंधित जो भी मूर्तियाँ थी या फिर जो भी स्थान थे उन्हें उन्होंने विध्वंस किया था और वहाँ पे शिव मंदिर की स्थापना की थी। तो यह है शशांक की, हम लोग पढ़े हैं इसके बारे में, शशांक के बारे में। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, देवरी मंदिर किस जिला में अवस्थित है? देवरी मंदिर कहाँ पे है? तो देवरी मंदिर जो धोनी के फैन है वो जानते हैं, धोनी जाते हैं देवरी मंदिर, ठीक है। तो वो कहाँ पे है? ये है रांची में। रांची में तमार एक ब्लॉक है, ठीक है, वहाँ पे है देवरी मंदिर। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी, मदन मोहन मंदिर का निर्माण कब किया गया था? मदन मोहन मंदिर का निर्माण हुआ था सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में, ठीक है। मदन मोहन मंदिर और, और चुटिया का राम सीता मंदिर, ये दोनों करवाए थे रघुनाथ शाह, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, मदन मोहन मंदिर किस जिला में स्थित है? तो मदन मोहन मंदिर कहाँ पे है? रांची में है। जो लोग भी नागपुर ही पढ़ रहे हैं, नागपुरी अपना लिटरेचर लिए हैं, तो लिटरेचर में बन केवरा में हम लोग को मदन मोहन मंदिर पे एक निबंध है, वो पढ़ना है, वहाँ पे हम लोग इस मंदिर के बारे में ज़्यादा कुछ जानेंगे। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, मदन मोहन मंदिर किस राजा के सहयोग से बनाया गया था?
तो रघुनाथ शाह के सहयोग से बनाया गया था, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 43, चुटिया का राम मंदिर किस जिला में है? तो ये भी रांची में है, ठीक है। चुटिया मंदिर का निर्माण किस नागवंशी राजा ने करवाया था? तो ये भी रघुनाथ शाह ही करवाए थे, ठीक है। दोनों मंदिर का निर्माण रघुनाथ शाह कराए थे। ये हुआ था, इसका निर्माण हुआ था। चुटिया मंदिर का निर्माण कब हुआ था? तो 1685 में हुआ था। 1665 में हुआ था कौन सा मंदिर का निर्माण? तो 1665 में हुआ था मदन मोहन का मंदिर का निर्माण, और 1685 में हुआ था राम सीता मंदिर का निर्माण जो चुटिया में हुआ था। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 46, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए। सूर्य मंदिर का, सूर्य मंदिर किस जिला में स्थित है? सूर्य मंदिर कौन से जिला में है? तो ये बुंडू में आता है। बुंडू कहाँ पे है? रांची में है, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। संस, क्वेश्चन नंबर 47 आते हैं, संस्कृत बिहार नामक संस्था ने किस मंदिर का निर्माण करवाया था? संस्कृत बिहार नामक संस्था सूर्य मंदिर का निर्माण करवाए थे, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 48, एस आर एन कालिया किस मंदिर के शिल्पकार थे? एस आर एन कालिया कौन से मंदिर के शिल्पकार थे, आर्किटेक्चर थे? तो वो थे सूर्य मंदिर के, option number A. Question number 49 आते हैं, किस मंदिर को पत्थर पर लिखी कविता कहा जाता है? कौन सा मंदिर है जिसे पत्थर पर लिखी कविता कहा जाता है? तो ये हो गया सूर्य मंदिर, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आते हैं, टांगीनाथ मंदिर किस जिला में स्थित है? क्वेश्चन नंबर 50, टांगीनाथ मंदिर किस जिला में है? तो ये गुमला में है, ये परशुराम से संबंधित है, ठीक है। तो इसके आगे के क्वेश्चंस हम लोग कल करेंगे, तो तब तक के लिए हम लोग आज का सेशन यहीं पे ओवर करते हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। 9 बजे नागपुरी का सेशन होगा, आप लोग सभी आइएगा, जिनका भी लैंग्वेज नागपुरी है वो सभी आइएगा। नेक्स्ट सेशन में हम लोग मिलते हैं।